हमारा देश भारत, अंग्रेजी काल में चल रही railway सेवा आज भारत में एक बड़ा रूप ले चुकी है और वर्तमान समय में भारतीय railway सेवा दुनिया में चौथी नंबर की सबसे बड़ी railway सेवा मानी जाती है। आज हम भारत के 10 सबसे बड़े railway station के बारे में जानेंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। भारतीय railway को राष्ट्रीय railway के रूप में भी जाना जाता है। इसका संचालन रेल मंत्रालय द्वारा किया जाता है, जो कि भारत सरकार की एक शाखा है, जो देश के विभिन्न हिस्सों को आपस में जोड़ता है। भारत का रेल नेटवर्क 70,225 किलोमीटर का है और ट्रैक की लंबाई एक लाख छब्बीस हजार तीन सौ छियासठ किलोमीटर है। साथ ही लगभग इकहत्तर प्रतिशत रूट्स इलेक्ट्रिफाइड है। भारत में पहली पैसेंजर ट्रेन 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बॉम्बे और ठाणे के बोरीबंदर स्टेशन के बीच चलनी शुरू हुई थी, जिसके लिए लॉर्ड डलहौजी को समर्पित की जाती है। लॉर्ड डलहौजी को भारतीय railway का जनक भी कहा जाता है। भारतीय railway स्टेशनों की सूची काफी व्यापक है, जिसमें कुल 7,325 स्टेशन हैं। इन सभी स्टेशनों से 13,200 यात्री ट्रेनें चलती हैं। भारत के 10 सबसे बड़े railway station में पहला स्थान हावड़ा railway station भारत का सबसे बड़ा railway station है। हावड़ा railway station पश्चिम बंगाल की हावड़ा शहर में स्थित है, जो भारत के सबसे व्यस्त और सबसे बड़े railway स्टेशनों में से एक है, जो कोलकाता शहर को पूरे भारत के विभिन्न स्थलों से जोड़ता है। इस स्टेशन का इतिहास 19वीं शताब्दी का है, जिसे अठारह सौ चौवन में खोला गया था और शुरू में यह एक छोटा सा स्टेशन था। यात्रियों की बढ़ती संख्या को समायोजित करने के लिए पिछले कुछ वर्षों में इसका महत्वपूर्ण विस्तार और आधुनिकीकरण हुआ है। वर्तमान में हावड़ा railway station एक विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है और इसमें कई प्लेटफॉर्म और ट्रैक शामिल हैं। इसमें 23 प्लेटफॉर्म और 25 railway ट्रैक, जो इसे प्लेटफार्मों के मामले में सबसे बड़े railway स्टेशनों में से एक बनाता है। हावड़ा railway station का स्टेशन भवन एक वास्तुशिल्प चमत्कार है। हावड़ा railway station भारत के विभिन्न हिस्सों से जुड़ा हुआ है, जो कोलकाता को दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलोर और कई अन्य प्रमुख शहरों से जोड़ता है। साथ ही पूर्वी railway क्षेत्र के लिए एक प्रमुख टर्मिनस भी है। हावड़ा railway station हमेशा गतिविधि से गुलजार रहता है। प्रतिदिन 10 लाख से ज्यादा लोग यात्रा करते हैं। यह स्टेशन लाखों यात्रियों के लिए एक जीवन रेखा के रूप में काम करता है, उनकी यात्रा को सुविधाजनक बनाता है और उन्हें भारत के विभिन्न हिस्सों से जोड़ता है। इसलिए हावड़ा railway station को भारत का सबसे बड़ा railway station माना जाता है।
दो, सियालदह railway station, कोलकाता, पश्चिम बंगाल में स्थित है। इस स्टेशन को भारत का दूसरा सबसे बड़ा railway station माना जाता है। इस railway station को पहल पूर्वी बंगाल railway और असम बंगाल railway के नाम से जाना जाता था। सियालदह railway station भारत के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है, जहां दैनिक यात्रियों की एक बड़ी संख्या रहती है, जो हर दिन एक दशमलव आठ लाख से अधिक लोग यात्रा करते हैं, जो इस क्षेत्र में एक प्रमुख परिवहन केंद्र के रूप में इसके महत्व को दर्शाता है। भारत के इस सबसे बड़े railway station में 21 प्लेटफॉर्म और 28 ट्रैक हैं। सियालदह railway station का एक लंबा इतिहास है। इस बड़े स्टेशन को वर्ष अठारह सौ बासठ में खोला गया था। समय के साथ इस क्षेत्र में रेल परिवहन की बढ़ती मांगों को पूरा करने के लिए इसमें कई विकास और सुधार हुए हैं। 1960 में स्टेशन का विद्युतीकरण किया गया, जिसने इसकी दक्षता को बढ़ाया और इलेक्ट्रिक ट्रेनों के संचालन की अनुमति दी। तीन, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, जिसे पहले विक्टोरिया टर्मिनस और बोरी स्टेशन के नाम से जाना जाता था, इस स्टेशन को भारत का तीसरा सबसे बड़ा railway station माना जाता है। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई, महाराष्ट्र में स्थित है। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस का मालिक भारतीय railway है। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस स्टेशन में 18 प्लेटफॉर्म हैं और लगभग 40 ट्रैक हैं। स्टेशन का निर्माण अठारह सौ नवासी में शुरू हुआ और अठारह सौ सत्तानवे में पूरा हुआ। वर्तमान छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस एक प्रमुख परिवहन केंद्र के रूप में कार्य करता है, जो मुंबई को भारत के विभिन्न हिस्सों से जोड़ता है। अपनी प्रभावशाली वास्तुकला और ऐतिहासिक महत्व है। शुरुआत में इसका नाम इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया के सम्मान में विक्टोरिया टर्मिनस रखा गया था। इससे पहले इसे बोरी स्टेशन के नाम से जाना जाता था। बाद में इसे बदलकर छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस रखा गया। चार, new Delhi railway station. Delhi railway station चौथे नंबर पर है। नई दिल्ली railway station 1926 में बनाया गया था और स्टेशन में कुल 16 प्लेटफॉर्म और 18 रेलवे ट्रैक हैं। नई दिल्ली railway station पर एक सौ उनसठ ट्रेनें शुरू होती हैं और 141 ट्रेनें गुजरती हैं और एक सौ उनसठ ट्रेनें समाप्त होती हैं। नई दिल्ली railway station पर औसतन प्रत्येक प्लेटफॉर्म प्रतिदिन 13 से 23 ट्रेनों का संचालन करता है और पूरे स्टेशन पर यात्रियों की संख्या 2 लाख से अधिक है। पाँच, Chennai central railway station. Chennai central railway station Chennai शहर का मुख्य रेलवे टर्मिनस और दक्षिण भारत का सबसे व्यस्त स्टेशन है, जिसे 1873 में बनाया गया था। चेन्नई सेंट्रल स्टेशन 1873 में जॉर्ज हॉर्डिंग ने बनाया था और केवल चार प्लेटफार्मों के साथ इस स्टेशन को चालू किया गया था। मध्य railway के पास 17 प्लेटफॉर्म और 17 ट्रैक हैं। चेन्नई सेंट्रल railway station भारत सरकार के स्वामित्व में है। छह, Kanpur central railway station. Kanpur central railway station छठा भारत का सबसे बड़ा railway station है।
यह स्टेशन 1930 में खोला गया था और इसे शुरू में कानपुर जंक्शन नाम दिया गया था। इसका नाम बदलकर कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन कर दिया गया। कानपुर सेंट्रल को पहले कानपुर नॉर्थ बैरक के नाम से जाना जाता था। यह स्टेशन भी भारत के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है। इस स्टेशन पर 10 प्लेटफॉर्म और 28 ट्रैक हैं। सात, प्रयागराज जंक्शन। प्रयागराज जंक्शन सातवां भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। प्रयागराज जंक्शन को पहले इलाहाबाद जंक्शन के नाम से जाना जाता था। यह भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश में एक प्रमुख रेलवे जंक्शन है, जहां पुरानी ग्रैंड ट्रैक रोड और दिल्ली कोलकाता मेन लाइन मिलती है, जिसमें 10 प्लेटफॉर्म और 20 ट्रैक है, जिसका आरंभ अठारह सौ उनसठ में हुआ था। रेलवे प्रयागराज में कुंभ मेले के लिए तीर्थयात्रियों की भारी आमद के लिए विशेष व्यवस्था करता है। आठ, पटना रेलवे स्टेशन बिहार का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। यह स्टेशन अठारह सौ बासठ में बनाया गया था। यह स्टेशन को बिहार और झारखंड का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। इस स्टेशन पर 10 प्लेटफॉर्म और 15 ट्रैक हैं। पटना रेलवे स्टेशन पर प्रतिदिन एक सौ उन्यासी ट्रेनें गुजरती हैं, इसलिए इसे ग्रेड ए रेलवे स्टेशन माना जाता है। हर दिन एक दशमलव तीन लाख लोग यात्रा करते हैं। नौ, अहमदाबाद जंक्शन। अहमदाबाद जंक्शन गुजरात के अहमदाबाद शहर में स्थित है। यह स्टेशन भारत के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है और अहमदाबाद जंक्शन प्रतिदिन लगभग डेढ़ लाख यात्रियों को संभालता है और इसे विश्व स्तरीय रेलवे स्टेशन घोषित किया गया है। यह स्टेशन 1956 में मुगल वास्तुकला की शैली में गुंबदों और मेहराबों के साथ बनाया गया है। लगभग 25 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है, जिसका मालिक भारतीय रेलवे है और इसमें प्लेटफॉर्म 12 और ट्रैक 16 है। इसे British architect sir James John ने डिजाइन किया था। अहमदाबाद जंक्शन स्टेशन 1 नवंबर 1864 को खोला गया था और इस स्टेशन से पहली ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद के लिए चली थी। वर्तमान में अहमदाबाद रेलवे स्टेशन पर कुल 12 प्लेटफॉर्म और 16 ट्रैक हैं। विभाजन से पहले सिंध मेल यहां से होकर गुजरती थी। अहमदाबाद स्टेशन का निर्माण गोकुलदास कॉन्ट्रैक्टर एंड एसोसिएट्स ने किया था। अहमदाबाद जिले की बात करें तो यहाँ अभी छोटे बड़े 19 रेलवे स्टेशन हैं। दस, दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन दसवां भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। लखनऊ का सबसे प्रसिद्ध और बेहतरीन रेलवे स्टेशन है। इसे अठारह सौ बासठ में खोला गया था। दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन को पहले मुगलसराय रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाता था। ऐतिहासिक मुगलसराय स्टेशन को 1860 के दशक में बिछाई गई दिल्ली हावड़ा लाइन के हिस्से के रूप में बनाया गया था और यह भारत का चौथा सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन है, जहां हर दिन तीन लाख लोग यात्रा करते हैं।
इस स्टेशन पर आठ प्लेटफॉर्म और तेईस ट्रैक हैं। यह स्टेशन उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा railway station है। भारत का railway नेटवर्क विशाल और व्यापक है, जो देश भर के लाखों लोगों को जोड़ता है। कोलकाता में चहल पहल भरे हावड़ा जंक्शन से लेकर मुंबई में प्रतिष्ठित छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल तक प्रत्येक स्टेशन की अपनी अनूठी विशेषता और ऐतिहासिक महत्व है। आप इनमें से कौन से railway station में घूम लिए हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। वंदे मातरम।